नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, History की क्लास में आज का हमारा टॉपिक है महाजनपदों का उदय। दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, इससे सभी एग्जामों में प्रश्न पूछा जाता है। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक महाजनपदों का उदय। दोस्तों, ये हमारे 16 महाजनपद हैं। दोस्तों, अगर महाजनपदों की बात करें तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हमारा भारतवर्ष जो था वो 16 महाजनपदों में विभाजित था। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हमारा भारतवर्ष 16 महाजनपदों में विभाजित था। और दोस्तों, आज की क्लास में हम इन्हीं 16 महाजनपदों के बारे में विस्तृत तरीके से चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, शुरू करते हैं महाजनपदों का उदय। दोस्तों, अगर सबसे पहले हम लोग बात करें तो बुद्ध के जन्म के पूर्व छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हमारा भारतवर्ष 16 महाजनपदों में बटा हुआ था। तो दोस्तों, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत कितने महाजनपदों में विभाजित था? तो 16 महाजनपदों में विभाजित था। और इसकी जानकारी दोस्तों हमें कहाँ से प्राप्त होती है? तो दोस्तों, इसकी जानकारी हमें प्राप्त होती है बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय से। इसकी जानकारी हमें कहाँ से प्राप्त होती है? तो बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय से हमें ये जा, ये जानकारी प्राप्त होती है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारतवर्ष 16 महाजनपदों में विभाजित था। उसके बाद दोस्तों देखते हैं ये जो 16 महाजनपद हैं इनकी राजधानी, इन्हीं से दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है। प्रश्न ऐसे आता है दोस्तों कि अंग महाजनपद की राजधानी क्या थी, और ऑप्शन चंपा, गिरिव्रज, वाराणसी या वैशाली, विदेह, कुछ भी ऑप्शन हो सकते हैं दोस्तों। तो इन्हीं पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, अंग महाजनपद की राजधानी चंपा थी। अंग महाजनपद की राजधानी चंपा थी। और आधुनिक स्थिति की बात करें दोस्तों अगर अंग महाजनपद की, तो ये भागलपुर, मुंगेर, बिहार, दोस्तों ये इसकी आधुनिक स्थिति है अंग महाजनपद की। उसके बाद अगला हमारा महाजनपद है मगध। मगध महाजनपद की राजधानी दोस्तों गिरिव्रज या राजगृह, गिरिव्रज या राजगृह दोस्तों, और इसकी आधुनिक स्थिति पटना, गया, बिहार में रही। दोस्तों पटना, गया, बिहार वर्तमान स्थिति है इसकी। उसके बाद अगला हमारा महाजनपद है काशी। अगला महाजनपद है काशी और इसकी राजधानी दोस्तों थी वाराणसी। काशी महाजनपद की राजधानी दोस्तों वाराणसी थी। और इसकी आधुनिक स्थिति की बात करें तो दोस्तों ये उत्तर प्रदेश आधुनिक स्थिति है काशी वाराणसी, आप लोग जान रहे होंगे दोस्तों। उसके बाद अगला महाजनपद रहा हमारा वत्स। वत्स महाजनपद की दोस्तों राजधानी क्या थी? तो कौशाम्बी थी। और इसकी आधुनिक स्थिति दोस्तों इलाहाबाद, यानी जो वर्तमान में दोस्तों प्रयागराज उत्तर प्रदेश, इसकी वर्तमान स्थिति है दोस्तों प्रयागराज उत्तर प्रदेश। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा है महाजनपद वज्ज। दोस्तों वज्ज महाजनपद की राजधानी थी वैशाली, मिथिला या विदेह, और ये दोस्तों मुजफ्फरपुर एवं दरभंगा के आसपास का क्षेत्र, मुजफ्फरपुर एवं दरभंगा के आसपास का क्षेत्र था वज्ज महाजनपद का। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा महाजनपद है कोसल। कोसल महाजनपद की राजधानी दोस्तों श्रावस्ती थी। कोसल महाजनपद की राजधानी श्रावस्ती थी। और ये दोस्तों अगर आधुनिक स्थिति की बात करें तो ये फैजाबाद उत्तर प्रदेश, फैजाबाद उत्तर प्रदेश में दोस्तों कौशल महाजनपद विस्तृत था। उसके बाद अगला हमारा महाजनपद है अवंती। अवंती महाजनपद की दोस्तों राजधानी क्या थी? तो अवंती महाजनपद की राजधानी थी उज्जैन या महिष्मती। उज्जैन या महिष्मती दोस्तों ये अवंती महाजनपद की राजधानी थी। और इसकी अगर आधुनिक स्थिति की बात करें तो इसकी आधुनिक स्थिति दोस्तों मालवा मध्य प्रदेश, मालवा मध्य प्रदेश में दोस्तों इसकी आधुनिक स्थिति है। और उसके बाद अगला हमारा महाजनपद आठवां है मल्ल महाजनपद, और इसकी राजधानी दोस्तों कुशावती थी। मल्ल महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो कुशावती थी। और आधुनिक स्थिति दोस्तों इसकी देवरिया उत्तर प्रदेश। अगला महाजनपद हमारा है पंचाल। पंचाल महाजनपद की राजधानी दोस्तों अहिछत्र या काम्पिल्य थी। अहिछत्र या काम्पिल्य दोस्तों ये हमारी राजधानी थी पांचाल महाजनपद की। और इसकी वर्तमान स्थिति दोस्तों तो बरेली बदायूं फर्रुखाबाद, बरेली बदायूं फर्रुखाबाद, और ये दोस्तों उत्तर प्रदेश में पड़ते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा महाजनपद था चेदी महाजनपद, और इसकी राजधानी थी शक्तिमती। चेदी महाजनपद की राजधानी थी शक्तिमती, और ये दोस्तों उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड क्षेत्र पड़ता है। उसके बाद अगला महाजनपद हमारा है कुरु। कुरु महाजनपद दोस्तों इसकी राजधानी थी इंद्रप्रस्थ। कुरु महाजनपद की राजधानी थी इंद्रप्रस्थ, और दोस्तों ये आधुनिक स्थित दिल्ली, मेरठ और हरियाणा। तो दोस्तों दिल्ली, मेरठ, हरियाणा ये आधुनिक स्थिति है कुरु महाजनपद की। उसके बाद अगला हमारा महाजनपद है मत्स्य। मत्स्य महाजनपद दोस्तों, और इसकी राजधानी थी विराटनगर। मत्स्य महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो विराटनगर थी। और दोस्तों ये वर्तमान में जयपुर राजस्थान। उसके बाद दोस्तों कंबोज महाजनपद, और कंबोज महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो हाटक थी। और इसकी बात करें तो दोस्तों राजौरी हजारा उत्तर प्रदेश आधुनिक स्थित दोस्तों इसकी रही। और उसके बाद अगला हमारा महाजनपद है सूरसेन। दोस्तों सूरसेन महाजनपद जो है इसकी राजधानी थी मथुरा। सूरसेन महाजनपद की राजधानी थी मथुरा, और वर्तमान स्थित दोस्तों ये मथुरा के आसपास का क्षेत्र। उसके बाद अगला दोस्तों हमारा महाजनपद है अस्मक। दोस्तों अस्मक महाजनपद की राजधानी जो थी वो पोटली या पोतन थी, पोटली या पोतन थी। और दोस्तों इसका अगर आधुनिक स्थिति की बात करें तो गोदावरी नदी क्षेत्र, गोदावरी नदी क्षेत्र। और दोस्तों ये एक ऐसा महाजनपद था जो दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद। दोस्तों अस्मक महाजनपद दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद था।
और इसकी राजधानी थी पोटली या पोतन। उसके बाद दोस्तों ये हमारा सोलहवां महाजनपद कौन था? तो गांधार। और दोस्तों गांधार महाजनपद की राजधानी थी तक्षशिला। और वर्तमान में दोस्तों इसकी आधुनिक स्थिति की अगर हम लोग बात करें तो रावलपिंडी एवं पेशावर पाकिस्तान दोस्तों तक्षशिला ये गांधार पड़ता है, गांधार की राजधानी थी तक्षशिला। ये दोस्तों हमारे सोलह महाजनपद थे। अब दोस्तों इनके बारे में हम लोग विस्तृत तरीके से चर्चा करेंगे। दोस्तों दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद अभी हमने आपको बताया अस्मक। और दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि अस्मक महाजनपद की राजधानी क्या थी, तो अस्मक महाजनपद की राजधानी थी पोटली या पोतन। पोटली या पोतन दोस्तों ये अस्मक महाजनपद की राजधानी थी। उसके बाद दोस्तों अब हम चलते हैं अपने सोलह महाजनपद में। सबसे पहला हमारा महाजनपद है अवंती। दोस्तों अवंती महाजनपद जो था इसकी आधुनिक मालवा ही प्राचीन काल की अवंती है। दोस्तों जो आधुनिक मालवा है वही प्राचीन काल का अवंती है और इसके दो भाग थे। दोस्तों अवंती के दो भाग थे, पहला उत्तरी अवंती और दूसरा था दक्षिणी अवंती। दोस्तों ये जो हमारा आधुनिक मालवा है यही प्राचीन काल की अवंती महाजनपद था और इसके दो भाग थे। कौन कौन से? तो उत्तरी अवंती और दक्षिणी अवंती। दोस्तों उत्तरी अवंती की राजधानी क्या थी? तो उज्जैनी थी। और दक्षिणी अवंती की राजधानी क्या थी? तो महिष्मती थी। दक्षिणी अवंती की राजधानी दोस्तों क्या थी? तो महिष्मती थी। और दोस्तों प्राचीन काल में यहाँ पर किस वंश का शासन था? तो प्राचीन काल में यहाँ पर दोस्तों हैहय वंश का शासन था। हैहय वंश का शासन था कहाँ? तो अवंती महाजनपद पर। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा महाजनपद है अस्मक। अस्मक महाजनपद दोस्तों यह दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद था। दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद और इस राज्य के राजा इक्ष्वाकु वंश के थे। दोस्तों इक्ष्वाकु वंश के राजा इस राज्य के राजा थे और ये दोस्तों दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद अस्मक महाजनपद। और इसकी राजधानी दोस्तों क्या थी? तो अस्मक महाजनपद की राजधानी पोटली या पोतन थी। और ये दोस्तों कहाँ? तो गोदावरी और नर्मदा नदी के बीच इस महाजनपद की राजधानी ये पोटली या पोतन स्थित थी। उसके बाद दोस्तों ये अस्मक महाजनपद और अवंती महाजनपद के साथ निरंतर संघर्ष चलता रहता था। धीरे धीरे ये जो हमारा अस्मक महाजनपद था यह अवंती राज्य के अधीन हो गया। तो दोस्तों ये जो हमारा अस्मक महाजनपद था अवंती राज्य के अधीन हो गया। तो दोस्तों कितने महाजनपद अब बचे हमारे? पंद्रह। और उसके बाद दोस्तों अगला महाजनपद हमारा है अंग। अंग महाजनपद या दोस्तों मगध के पूरब में स्थित था। अंग महाजनपद ये दोस्तों मगध के पूरब में स्थित था। दोस्तों अभी हम आपको मैप में दिखा रहे हैं कि अंग महाजनपद जो हमारा था वो मगध के पूर्व में स्थित था। ये दोस्तों हमारी स्थित मगध महाजनपद की थी और अंग दोस्तों ये स्थित है। तो मगध महाजनपद के पूर्व में स्थित था अंग महाजनपद और दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद दोस्तों ये अस्मक महाजनपद था। तो दोस्तों देखते हैं अंग महाजनपद।
दोस्तों अंग महाजनपद की हमारी राजधानी क्या थी? तो हमने आपको बताया कि अंग महाजनपद की राजधानी थी चंपा। दोस्तों अंग महाजनपद की राजधानी थी चंपा और इसकी आधुनिक स्थिति की बात करें तो आधुनिक स्थिति दोस्तों बिहार में है। तो दोस्तों ये मगध के पूर्व में स्थित था अंग महाजनपद और इसकी राजधानी चंपा। चंपा उस समय दोस्तों भारतवर्ष के प्रसिद्ध नगरियों में से एक थी। अंग महाजनपद की जो राजधानी चंपा थी ये उस समय भारतवर्ष के प्रसिद्ध नगरियों में से एक थी। और दोस्तों मगध और अंग आपको बताया कि ये मगध के पूर्व में स्थित था और ये पास-पास थे, तो इसमें भी दोस्तों आपस में संघर्ष चला करता था। मगध और अंग में दोस्तों संघर्ष चला करता था और मगध के शासक दोस्तों जो बिंबिसार थे उन्होंने अंग को पराजित कर मगध में मिला लिया। तो दोस्तों अंग को पराजित करके मगध में किसने मिला लिया? तो बिंबिसार ने मिला लिया। अब दोस्तों हमारे महाजनपद कितने बचे? तो चौदह बचे। उसके बाद दोस्तों अगला महाजनपद था कंबोज। दोस्तों कंबोज महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो हाटक राजापुर थी। दोस्तों कंबोज महाजनपद की राजधानी थी हाटक राजापुर। और दोस्तों इसकी वर्तमान स्थिति तो अभी हमने आपको बताया था राजौरी हजारा उत्तर प्रदेश। राजौरी हजारा उत्तर प्रदेश कंबोज महाजनपद दोस्तों ये विस्तृत था। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा महाजनपद है चेदि। दोस्तों चेदि महाजनपद जो था इसकी राजधानी क्या थी? तो शक्तिमती थी। और वर्तमान में दोस्तों इसकी स्थिति क्या है? तो बुंदेलखंड क्षेत्र। बुंदेलखंड क्षेत्र दोस्तों ये चेदि महाजनपद की वर्तमान स्थिति है। और दोस्तों इसका प्रसिद्ध शासक क्या था चेदि वंश का? तो यहाँ पर दोस्तों चेदि महाजनपद का तो शिशुपाल था। और इसका उल्लेख दोस्तों महाभारत में भी मिलता है। चेदि महाजनपद का उल्लेख महाभारत में भी मिलता है। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा महाजनपद था काशी। दोस्तों काशी महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो वाराणसी थी। और आधुनिक स्थिति की बात करें तो दोस्तों ये उत्तर प्रदेश में काशी महाजनपद जो था वो उत्तर प्रदेश में दोस्तों विस्तृत था। और इसी में दोस्तों तेईसवें जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ के पिता अश्वसेन काशी के राजा थे। तो दोस्तों तेईसवें जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ के पिता अश्वसेन ये काशी के तीर्थंकर थे। और दोस्तों जैन जैन तीर्थंकरों में कुल कितने तीर्थंकर हुए हैं? तो कुल दोस्तों तीर्थंकर कितने हुए हैं? चौबीस तीर्थ तीर्थंकर हुए हैं। जैन धर्म में दोस्तों कितने तीर्थंकर हुए हैं? तो चौबीस तीर्थंकर हुए हैं। और तेईसवें तीर्थंकर जो दोस्तों पार्श्वनाथ थे, इनके पिता काशी के राजा थे। इनके पिता जो थे अश्वसेन वो काशी के राजा थे। दोस्तों तेईसवें तीर्थंकर तो पार्श्वनाथ हो गए और चौबीसवें या अंतिम तीर्थंकर कौन थे? तो दोस्तों अंतिम तीर्थंकर थे महावीर स्वामी। महावीर स्वामी दोस्तों अंतिम तीर्थंकर थे। और जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर या संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों ऋषभदेव। ऋषभदेव दोस्तों ये जैन धर्म के संस्थापक या प्रथम तीर्थंकर थे। इन्हें दोस्तों आदिनाथ के नाम से भी जाना जाता है।
उसके बाद दोस्तों देखते हैं कि काशी की, की राजधानी दोस्तों वाराणसी थी और इसका कोसल राज्य के साथ संघर्ष चलता था। दोस्तों कोसल राज्य के साथ संघर्ष चलता था और अभी हमने बताया दोस्तों कि कोसल की राजधानी क्या थी, तो कोसल देश की राजधानी दोस्तों थी श्रावस्ती। कोसल देश की राजधानी थी श्रावस्ती। और दोस्तों यह भारतवर्ष की सर्व सर्वप्रधान नगरी थी। दोस्तों ये जो काशी महाजनपद था इसकी राजधानी वाराणसी, ये भारतवर्ष की सर्वप्रधान नगरी थी। बहुत दोस्तों ध्यान से वीडियो के साथ बने रहिएगा। उसके बाद दोस्तों अगला महाजनपद था हमारा कुरु, और कुरु महाजनपद की दोस्तों राजधानी थी इंद्र, इंद्रप्रस्थ। दोस्तों कुरु महाजनपद की दोस्तों राजधानी क्या थी? तो इंद्रप्रस्थ थी। और ये दोस्तों इसकी अगर आधुनिक स्थिति या वर्तमान स्थिति की बात करें तो ये दोस्तों दिल्ली, मेरठ और हरियाणा का क्षेत्र पड़ता है, दिल्ली, मेरठ और हरियाणा का क्षेत्र। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा महाजनपद का क्या है? तो कोसल महाजनपद। और दोस्तों कोसल महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो अयोध्या थी, अयोध्या थी। और दोस्तों कोसल महाजनपद की राजधानी श्रावस्ती भी थी। कोसल महाजनपद की राजधानी अयोध्या, श्रावस्ती थी। और दोस्तों कोसल देश के प्रसिद्ध राजा कौन थे? तो प्रसेनजीत थे। प्रसेनजीत दोस्तों ये कोसल देश के प्रसिद्ध राजा थे। उसके बाद अगला दोस्तों हमारा महाजनपद कौन सा है? तो गांधार। दोस्तों गांधार महाजनपद, इसकी राजधानी तक्षशिला थी। और आधुनिक स्थिति की बात करें तो इसकी आधुनिक स्थिति दोस्तों पाकिस्तान में पड़ती है, रावलपिंडी पेशावर का क्षेत्र। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा महाजनपद है वज्ज। वज्ज महाजनपद की राजधानी दोस्तों वैशाली विदेह मिथिला। दोस्तों वैशाली विदेह या मिथिला। और यह दोस्तों आठ गणतांत्रिक कुलों का संघ था। दोस्तों ये जो वज्ज था ये आठ गणतांत्रिक कुलों का संघ था। उसके बाद हमारा अगला महाजनपद है मगध। दोस्तों मगध महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो राजगृह गिरिब्रज। दोस्तों राजगृह गिरिब्रज ये मगध महाजनपद की राजधानी थी। और मगध की स्थापना दोस्तों किसने की थी? तो बृहद्रथ ने की थी। दोस्तों बृहद्रथ ने मगध महाजनपद की स्थापना की थी। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा है वत्स या वंश महाजनपद। दोस्तों वत्स महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो कौशाम्बी। दोस्तों वत्स महाजनपद की राजधानी क्या थी? तो कौशाम्बी थी। और वर्तमान में दोस्तों प्रयागराज उत्तर प्रदेश आधुनिक स्थित दोस्तों इसके आसपास की इसकी रही थी। उसके बाद दोस्तों अगला हमारा महाजनपद है मत्स्य महाजनपद। और इसकी राजधानी दोस्तों क्या थी? तो मत्स्य महाजनपद की राजधानी थी विराटनगर। और आधुनिक स्थित दोस्तों इसकी राजस्थान में पड़ती है, जयपुर राजस्थान के आसपास का क्षेत्र दोस्तों। उसके बाद अगला हमारा महाजनपद है पांचाल। दोस्तों पांचाल महाजनपद, इसकी दो शाखाएं थी। पांचाल महाजनपद की दो शाखाएं थी, एक उत्तरी और एक दक्षिणी। उत्तरी पांचाल और दक्षिणी पांचाल। दोस्तों उत्तरी पांचाल की राजधानी थी अहिछत्र। उत्तरी पांचाल की राजधानी थी अहिछत्र और दक्षिणी पांचाल की राजधानी क्या थी? तो काम्पिल्य थी। उत्तरी पांचाल की राजधानी दोस्तों अहिछत्र और दक्षिणी पांचाल की राजधानी काम्पिल्य थी। और वर्तमान स्थित दोस्तों बरेली, बदायूं और फर्रुखाबाद के आसपास का क्षेत्र ये पांचाल का महाजनपद का क्षेत्र था दोस्तों। उसके बाद अगला हमारा महाजनपद है मल्ल। दोस्तों मल्ल महाजनपद, इसकी भी दो शाखाएं थी। मल्ल महाजनपद की भी दो शाखाएं थी। इसकी एक राज, एक राजधानी दोस्तों थी कुशीनारा और दूसरी राजधानी थी पावा या पाओ। पावा या पाओ दोस्तों, ये इसकी मल्ल महाजनपद की राजधानी थी। और अगर बात करें वर्तमान स्थिति की तो दोस्तों देवरिया उत्तर प्रदेश, देवरिया उत्तर प्रदेश के आसपास का क्षेत्र पड़ता है। उसके बाद दोस्तों ये हमारा अंतिम और सोलहवां महाजनपद था सूरसेन। सोलहवां महाजनपद दोस्तों सूरसेन था और इसकी राजधानी क्या थी? तो सूरसेन महाजनपद की राजधानी थी मथुरा। और दोस्तों वर्तमान स्थिति तो ये मथुरा के आसपास का क्षेत्र दोस्तों। और ये दोस्तों एकमात्र ऐसा महाजनपद है जो दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद दोस्तों सूरसेन महाजनपद है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों आपको ये क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में जैन धर्म के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।